दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कौन सा बैंक हमें सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट अर्थात की ब्याज देता है। दोस्तों, बैंकों में हम जो भी अपनी जमा राशि अपने सेविंग्स अकाउंट में रखते हैं, उसी पैसों को जो है बैंक किसी दूसरे पार्टी को लोन देकर उससे एक अच्छा खासा मुनाफा कमाती है, उससे जो है ब्याज वसूलती है। तो ठीक उसी प्रकार से जिस तरीके से वो लोगों को लोन देकर ब्याज वसूलती है, तो वो हमारे पैसे का जो इस्तेमाल करती है उसी के ऊपर हमें कुछ एक फिक्स अमाउंट जो है वो इंटरेस्ट देती है, जो कि क्वार्टरली हो सकता है, मंथली हो सकता है या फिर एनुअली हो सकता है। मैक्सिमम भारत में जितने सारे बैंक हैं वो सभी हम लोग को जो इंटरेस्ट है, जो ब्याज है, वो हमें क्वार्टरली अर्थात कि तीन महीने के ऊपर जितने भी हमारा जो एक तरीके से क्लोजिंग बैलेंस होता है हमारे अकाउंट में, उसके ऊपर हमें देती है। ऐसे में दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कंप्लीटली बात करेंगे कि भारत का आखिर कौन सा ऐसा बैंक है जो कि हमें सबसे ज़्यादा ब्याज देता है। ऑफकोर्स क्योंकि हम सभी चाहते हैं कि आ, जो हमारे पैसे बैंकों में जमा है उसके ऊपर हमें मैक्सिमम से मैक्सिमम बेनिफिट हो। तो दोस्तों, यहाँ बता दूं कि अभी भारत में जितने भी बैंक हैं वो 3.5 से लेकर 7.5 परसेंट तक का आपको ब्याज देते हैं। ऐसे में अगर आप चाहते हैं कि आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम बेनिफिट मिले तो आप कुछ इन बैंकों में अपना चुनाव कर सकते हैं। इन बैंकों की अलग अलग कैटेगरी है दोस्तों। कुछ बैंक ऐसे हैं जो कि सरकारी हैं, कुछ बैंक ऐसे हैं जो कि प्राइवेट हैं। हालांकि प्राइवेट और गवर्नमेंट या मतलब कि प्राइवेट या फिर सरकारी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ये सभी बैंक जो होते हैं वो आरबीआई मतलब कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गाइडलाइन के थ्रू ही काम करते हैं। यहाँ पे आपके सभी पैसे बिल्कुल सेफ होते हैं। कहने का मतलब यह है कि पाँच लाख रुपए तक की जो आपकी अमाउंट होती है उसकी इंश्योरेंस रहती है, उसके ऊपर बैंक आपको गारंटी देता है, उसके ऊपर का कोई गारंटी नहीं होता है। लेकिन आ, कहने का मतलब यह है कि अगर आपका बैंक, जिस बैंक में आपके पैसे जमा है, अगर किसी कारणवश वो बैंक अगर डूब जाती है तो आपकी जितनी जमा राशि है उसमें से केवल आपका पाँच लाख तक ही सुरक्षित है। अगर आपके किसी बैंक में एक करोड़ रुपए जमा है तो ये मान के चले कि बैंक डूबने की स्थिति में आपके पंचानवे लाख रुपए डूब जाएंगे और सिर्फ और सिर्फ पाँच लाख रुपए जो है आपको एनी हाउ मिलेंगे। लेकिन दोस्तों, बताते हुए खुशी हो रही है कि भारत में अभी तक कभी ऐसा नहीं हुआ है। भारत में कोई भी बैंक नहीं डूबा है। कुछ बैंक परिस्थितिवश बंद भी हुई है, लेकिन उसका जितने भी डिपॉजिटर थे उनका पूरा का पूरा अमाउंट उन्हें मिला है। तो ऐसे में आप इस बात को लेकर निश्चिंत रहें कि आपका पूरा का पूरा पैसा बैंकों में सुरक्षित है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि आ, कौन सा बैंक है, आ, वो किस स्टैंडर्ड के हिसाब से किस तरीके से जो है यहाँ पे आ, ब्याज को आ, आ, जो है लोगों को अपने आ, जो भी कस्टमर्स होते हैं उन्हें प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पे सबसे मिनिमम अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पे आ, जो है एसबीआई का है। नो डाउट एसबीआई भारत का सबसे बड़ा बैंक है, आ, सबसे भरोसेमंद बैंक है और आ, देश की आधी से अधिक आबादी का खाता एसबीआई में भी है। लोगों का भरोसा है उसके ऊपर और लोग जो है कहीं ना कहीं सेफ फील करते हैं। लेकिन बात करें यहाँ पे ब्याज देने में तो यहाँ पे एसबीआई जो है बहुत कंजूसी करता है। यहाँ पे आम लोगों को 3.5 परसेंट और अगर कोई सीनियर सिटीज़न है जिनका एज सिक्सटी साल सिक्सटी प्लस है तो उन्हें 4.5 या लगभग 5 परसेंट तक का जो है क्वार्टरली इंटरेस्ट प्रोवाइड करता है। ठीक है? और इसके बाद अगर बाकी बैंकों का भी चलें तो उनका भी स्थिति लगभग यही है। बात करें केनरा बैंक का तो उसका भी थ्री पॉइंट फाइव परसेंट है। आ, बात करें यहाँ पे यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का या फिर बात कर लेंगे यूको बैंक का, ठीक है, बैंक ऑफ बड़ौदा का, पीएनबी का। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक ऐसा एक बैंक भी है जो कि आपको मंथली इंटरेस्ट प्रोवाइड करता है। तो मेरे ख्याल से ये आपके लिए एक बेटर ऑप्शन हो सकता है और मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है और मेरा काफ़ी अच्छा अनुभव रहा है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के साथ। दोस्तों आईडीएफसी फर्स्ट बैंक एक ऐसा बैंक है जो कि आपका जो भी डिपॉजिट है आपके सेविंग्स अकाउंट में, उसमें क्या है कि वो क्वार्टरली ना देकर वो मंथली जो है इंटरेस्ट आपको प्रोवाइड करता है और वो भी 7.5 परसेंट तक का। इसका जो अगर आप सीनियर सिटीज़न हैं तो आपको 7.5 परसेंट मिलेगा। वही अगर आप नॉर्मल इंडिविजुअल हैं, अगर आपका इंडिविजुअल अकाउंट है तो यहाँ पे आपको 7 परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा पर डे के हिसाब से और ये आपके अकाउंट में रिफ्लेक्ट होगा at the end of the month. ठीक है, मतलब ये कि आपको एक लाख रुपए के ऊपर जो है यहाँ पे सात सौ रुपये मंथली आपको इंटरेस्ट प्रोवाइड किया जाएगा आपके सेविंग्स अकाउंट पे। तो ये काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन है और मुझे लगा कि आप सभी के साथ शेयर करना चाहिए। बाकी सभी बैंक जहाँ पे आपको 3.5 परसेंट का क्वार्टरली इंटरेस्ट मिल रहा है, वो भी तीन महीने पे आपको अकाउंट में क्रेडिट होंगे, तो वहाँ पे आईडीएफसी फर्स्ट बैंक जो कि काफ़ी इनोवेटिव है, काफ़ी नया है और एक तरीके से कहें तो लोगों को काफ़ी अच्छी फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है। इसके क्रेडिट कार्ड्स काफ़ी शानदार हैं। अगर आप आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में अगर आप पच्चीस हज़ार रुपये वाला सेविंग्स अकाउंट ओपन करवाते हैं तो उसके साथ आपको एक वीज़ा सिग्नेचर का डेबिट कार्ड दिया जाएगा जिसमें आप सभी एयरपोर्ट को, लाउंज को एक्सेस कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि मंथली आपका जो है आ, आ, इंटरेस्ट प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो अगर आप एक मंथली इंटरेस्ट और एक सबसे ज़्यादा रिटर्न वाला सेविंग्स अकाउंट अगर आप ढूंढ रहे हैं तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूँगा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को। सो गाइज आई होप कि आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी लगी हो और अगर आप भी अपने डिपॉजिट के ऊपर मैक्सिमम से मैक्सिमम बेनिफिट चाहते हैं तो आपको भी एक अपना आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में सेविंग्स अकाउंट ओपन कर लेना चाहिए और जो भी आपका डिपॉजिट है, जो भी आपके पास पैसे हैं, आप उसको आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में रखकर मैक्सिमम से मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हैं। सो गाइज अगर आप चाहते हैं कि हम बार बार यूँ ही मिलते रहें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि अगली बार जब मैं कुछ नया इन्फॉर्मेशन लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना कर सकें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा दोस्तों। जय हिंद।